Hello my dear student, welcome back to my YouTube channel Subhash study centre. तो जितने भी मेरे प्यारे बच्चे कक्षा 10 के विद्यार्थी 2025 की बोर्ड परीक्षा देंगे, इस वीडियो में मैं लेकर के आ चुका हूं आप सभी के लिए चित्रकला विषय का मॉडल पेपर। जी हाँ मेरे प्यारे बच्चों, 2025 की बोर्ड परीक्षा में चित्रकला विषय का पेपर कैसा आएगा, पेपर का पैटर्न क्या रहेगा, किस तरह के प्रश्न आएंगे, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में कंफर्म हो जाएंगी। और मेरे प्यारे बच्चों, इस मॉडल पेपर को मैं सॉल्व भी कराऊंगा, क्योंकि कुछ प्रश्न बहुविकल्पी हैं जो कि आप इस मॉडल पेपर से संबंधित वीडियो में देखेंगे। मेरे प्यारे बच्चों, यदि आप कक्षा 10 में हैं तो 100% की गारंटी मेरी है कि यहाँ से प्रश्न आपकी बोर्ड परीक्षा 2025 में जरूर पूछे जाएंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हो, चित्रकला विषय का कोड क्या है 936, और इस मॉडल पेपर का कोड आप यहां पर देख रहे हैं 830 IV। मेरे प्यारे बच्चों, समय आपको 3 घंटे 15 मिनट का मिलेगा बोर्ड परीक्षा में। पेपर का पूर्णांक रहेगा 70 अंकों का। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि वीडियो को बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा, वीडियो के लास्ट तक जाइएगा देखते हुए, क्योंकि आपको क्लियर हो जाएगा कि पेपर कैसा आएगा। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर नोट के अंतर्गत लिखा हुआ है, प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं। 3 घंटे 15 मिनट का समय है, जिसमें से 15 मिनट आपको पेपर पढ़ने के लिए दिए जाएंगे और 3 घंटे का समय आपको मिलेगा पेपर को हल करने के लिए। यानी कि मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी लोग यहाँ पर ध्यान देंगे, प्रत्येक विषय में आपको 3 घंटे का समय पेपर को हल करने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर अगला निर्देश है, पहला निर्देश, अपना अनुक्रमांक ड्राइंग शीट के कवर पेज पर स्पष्ट अंकों एवं शब्दों में लिखिए तथा केंद्र व्यवस्थापक के हस्ताक्षर युक्त मुहर प्रत्येक प्रपत्र पर लगवाकर कक्ष निरीक्षक से सभी पृष्ठों पर स्पष्ट हस्ताक्षर भी कराइए। मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न पत्र का, खा और गा 3 खंडों में विभक्त है। तीनों खंडों को हल करना अनिवार्य है। पेपर 3 खंडों में विभक्त रहेगा और तीनों खंडों को हल करना बिल्कुल अनिवार्य है। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा, खंड का के अंतर्गत, खंड का के अंतर्गत यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, इस खंड में आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला के प्रत्येक के 20 बहुविकल्पीय प्रश्न हैं।
जिसमें से किसी एक के 20 बहुविकल्पी प्रश्नों के उत्तर देने हैं, यानी खंड का के अंतर्गत आलेखन कला अथवा प्रावैधिक कला के प्रत्येक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें से आप चाहे तो आलेखन कला से संबंधित प्रश्नों को सॉल्व करें या आप प्रावैधिक कला के प्रश्नों को सॉल्व करें। मैं तो कहता हूं कि आप लोग आलेखन कला के प्रश्नों को सॉल्व करिएगा। अब यहां पर मैं आपको इस मॉडल पेपर में भी आलेखन कला के प्रश्नों को ही सॉल्व कराऊंगा। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे। अगला है आपके द्वारा आलेखन कला अथवा प्रावैधिक कला में से जिस भाग का चयन किया गया हो उसे ओ एम आर सीट पर अवश्य अंकित करें। आपने 20 प्रश्नों का उत्तर यदि ओ एम आर सीट में आलेखन कला के प्रश्नों को किया है तो इसका अंकन आपको करना होगा, यानी इसे आप अंकित करेंगे किसमें, ओ एम आर सीट में। यदि आपने प्रावैधिक कला के प्रश्नों को सॉल्व किया है तो आप प्रावैधिक कला को अंकित करेंगे। यहाँ पर निर्देश भी दिया गया है। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, आलेखन कला के इन प्रश्नों को आप लोग जरूर देख लो। ये प्रश्न मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए, इन्हें जरूर तैयार कर लो। इसी तरह के प्रश्न आएंगे 2025 की बोर्ड परीक्षा में। यहाँ पर आप सभी लोग ध्यान देंगे मेरे प्यारे बच्चों, निम्नलिखित प्रत्येक बहुविकल्पीय के चार विकल्पों में से एक सही उत्तर को चुनिए। पहला प्रश्न है, कला शब्द किस भाषा का है? तो दिए गए विकल्प इस प्रकार से हैं, यहाँ पर हिंदी, संस्कृत, फारसी और पाली। तो कला शब्द जो है मेरे प्यारे बच्चों संस्कृत भाषा का शब्द है, यहाँ पर दूसरा विकल्प सही होगा। और ओ एम आर सीट में ऑप्शन ए होगा, बी होगा, सी होगा और डी होगा। आ, बा, शा और दा नहीं लिखा होगा। तो यहाँ पर आप लोग समझ जाइएगा कि ऑप्शन बी, बी है, यानी बा वाला सही है। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे प्रश्न दूसरा है, सफ़ेद रंग का विरोधी रंग कौन सा है? तो मेरे प्यारे बच्चों विकल्प दिए गए हैं काला, नीला, हरा और भूरा। तो यहाँ पर उत्तर क्या होगा, आप सभी जानते हैं कि सफ़ेद रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है, काला रंग होता है। और काले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है, सफ़ेद रंग होता है। मेरे प्यारे बच्चों प्रश्न संख्या तीन है यहाँ पर, ओस्टवाल्ड के रंग चक्र में कितने रंग होते हैं? विकल्प हैं यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे तीन, चार, सात और आठ। तो ओस्टवाल्ड के रंग चक्र में कुल रंग होते हैं आठ रंग। यहाँ पर चौथा विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या चार है मेरे प्यारे बच्चों, सूर्य की रश्मियों में कितने रंग पाए जाते हैं? तो यहाँ पर इस प्रश्न के विकल्प यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, क्या बारह रंग पाए जाते हैं, अट्ठारह, नौ या सात? तो सूर्य की रश्मियों में मेरे प्यारे बच्चों सात रंग पाए जाते हैं। प्रश्न अगला है, किस नंबर की पेल्सन से खींची गई रेखा गहरी होती है? यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, क्या टू बी पेल्सन से, एच बी पेल्सन से या टू एच या फिर एच पेल्सन से। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, एच बी पेल्सन से खींची गई रेखा जो होती है यह गहरी होती है। प्रश्न अगला है, निम्न में से कौन सा रंग गर्म है, यानी किस रंग की प्रकृति गर्म होती है? यहाँ पर विकल्प आप लोग ध्यान देंगे, पहला विकल्प है हरा, दूसरा नीला, तीसरा लाल, चौथा धानी। तो कौन सा रंग है जो कि गर्म प्रकृति का होता है? उत्तर हो जाएगा लाल रंग। यहाँ पर सा वाला विकल्प सही हो जाएगा। मेरे प्यारे बच्चों, वीडियो को बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा और एक बार शेयर जरूर कर दीजिएगा इस वीडियो को। यहाँ पर आप सभी लोग ध्यान देंगे, नीला रंग नेत्रों पर कौन सा प्रभाव डालता है? तो यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, पहला है विकल्प ठंडा, दूसरा विकल्प है सामान्य, तीसरा है गर्म, चौथा विकल्प है इनमें से कोई नहीं। तो नीला रंग हमारे नेत्रों पर ठंडा प्रभाव डालता है, यहाँ पर पहला ही विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या आठ है मेरे प्यारे बच्चों, रंग माध्यम में सबसे अधिक पारदर्शी रंग कौन सा होता है? तो रंग माध्यम में क्या वाटर कलर सबसे अधिक पारदर्शी होता है या पेस्टल कलर या पेस्टल या फिर ऑयल कलर? तो रंग माध्यम में वाटर कलर सबसे अधिक पारदर्शी रंग होते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न संख्या नौ है, यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है आप सभी को और वीडियो के अंत तक बने रहना है ताकि आपको अच्छे से पता चल जाए कि पेपर कैसा आएगा, किस तरह के प्रश्न आएंगे और कितने आसान प्रश्न आएंगे, कितने कठिन प्रश्न होंगे। मेरे प्यारे बच्चों, आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन-कौन से हैं? तो विकल्प यहाँ पर है मेरे प्यारे बच्चों, पहला हरा, आसमानी, पीला, दूसरा है विकल्प काला, सफेद, भूरा, तीसरा विकल्प लाल, नीला, पीला, चौथा है विकल्प नारंगी, धानी, आसमानी। तो प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन-कौन से हैं? इसका उत्तर हो जाएगा लाल, नीला और पीला। ये क्या हैं? प्राथमिक अथवा मुख्य रंग माने जाते हैं। प्रश्न संख्या दस है, द्वितीयक रंग कितने होते हैं? क्या दो होते हैं, दस होते हैं, तीन होते हैं या फिर छह होते हैं। तो द्वितीयक रंगों की संख्या होती है मेरे प्यारे बच्चों, इसका उत्तर हो जाएगा तीन। छत के केंद्र को अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन उपयुक्त होगा? हमें छत के केंद्र को, यहाँ पर मैं आपको एक उदाहरण के द्वारा बता रहा हूँ, ये छत है मान लीजिए और यहाँ है केंद्र। अब इसके केंद्र को, यानी ये जो केंद्र है इसको अलंकृत करना है, तो इसके लिए कौन सा आलेखन बनवाना सही होगा? क्या केंद्रीय आलेखन यानी बीच में कोई फूल या कोई आलेखन बना दिया जाए, या फिर मेरे प्यारे बच्चों कोने का आलेखन, कोई कोने में आलेखन बना दिया जाए, या किनारी का आलेखन, किनारी का आलेखन बना दिया जाए, कौन सा आलेखन उपयुक्त होगा? तो हमें छत के केंद्र को अलंकृत करवाना है, सजवाना है, इसके लिए हमें केंद्रीय यानी बीच के आलेखन को बनवाना होगा, यानी उपयुक्त आलेखन कौन होगा? केंद्रीय आलेखन होगा। मेरे प्यारे बच्चों, बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं? पहला है विकल्प तीन, दूसरा विकल्प है चार, तीसरा विकल्प है छह, चौथा विकल्प है आठ। तो बनावट की दृष्टि से आलेखन होते हैं मेरे प्यारे बच्चों चार। कितने? चार होते हैं। प्रश्न संख्या यहाँ पर अगला है, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? क्या आठ होते हैं, सात होते हैं, तीन या फिर आठ? यहाँ पर दो बार आठ है, मिसप्रिंट है थोड़ा सा, तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, इंद्रधनुष में रंग होते हैं सात। कितने रंग होते हैं? आपने कविताओं में भी पढ़ा होगा, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? सात रंग होते हैं। प्रश्न अगला है, हरा रंग किन रंगों के मिश्रण से बनता है? तो जब हम क्या करते हैं, नीले रंग को और पीले रंग को आपस में मिला देते हैं तो हमें नए रंग की प्राप्ति होती है, जिसे हरा रंग कहते हैं। यानी हरा रंग का जो है, यदि हरा रंग हमें बनाना है तो नीला और पीला रंग आपस में क्या करना होगा, मिलाना होगा, इनका मिश्रण करना होगा। अगला प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा है? तो यहाँ पर आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा, क्या लाल रंग है, हरा रंग है, भूरा है या फिर नीला है? तो पीले रंग का विरोधी रंग क्या होगा? नीला रंग होगा। आप लोग ध्यान दीजिएगा, इन सभी प्रश्नों को आपको तैयार कर लेना है, रट लेना है। प्रश्न अगला है, किस नंबर की पेंसिल हल्की रेखाएं खींचती है? तो किस नंबर की पेंसिल, यहाँ पर विकल्प दिए गए हैं, क्या एच नंबर की या एच बी नंबर की या टू एच नंबर की या H H two H number की। यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, किस नंबर की पेंसिल हल्की रेखाएं खींचती है, उत्तर हो जाएगा टू एच नंबर की पेंसिल। थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, मैंने यहाँ पर सही कर दिया है, आप लोग मैनेज कर लेना। मेरे प्यारे बच्चों, सफ़ेद रंग का विरोधी रंग कौन सा है? तो आप सभी जानते हैं काला रंग है सफ़ेद रंग का विरोधी रंग, और काले रंग का विरोधी रंग कौन सा है? सफ़ेद रंग है। यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों, भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? तो इसका उत्तर तो आप सभी को पता है कि हमारे भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या चमेली का फूल है, कमल का फूल या गुलाब का या गेंदा का? तो आपको पता है हमारे भारत का राष्ट्रीय पुष्प है कमल। आप लोग कमेंट में बताइएगा कि हमारा राष्ट्रीय पशु और पक्षी कौन सा है। प्रश्न अगला है, बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाया जाता है? क्या जल रंग या तैल रंग या फिर पेस्टल रंग या मेरे प्यारे बच्चों इनमें से कोई नहीं? तो बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाया जाता है? इसका उत्तर हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग ध्यान दीजिएगा, तैल रंग बिना ब्रश की सहायता से लगाया जाता है। प्रश्न संख्या 20 है, वर्ण का क्या अर्थ है? क्या चित्र है, रंग है या फिर साफ रंग या ध्वनि? तो वर्ण का अर्थ क्या होता है? रंग होता है। मेरे प्यारे बच्चों, इसी तरह के 20 बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे आलेखन कला से संबंधित। इन प्रश्नों को जरूर तैयार कर लो। मैं वादा करता हूं कि यहाँ से प्रश्न जरूर आएंगे बोर्ड परीक्षा में। अब यहाँ पर अथवा में प्रावैधिक कला के प्रश्न हैं, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इनके उत्तर मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने आलेखन कला से संबंधित प्रश्नों को सॉल्व करा दिया है और आप आलेखन कला के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे तो बड़ी अच्छी बात रहेगी, क्योंकि मेरे प्यारे बच्चों आलेखन कला के प्रश्न थोड़ा सा आसान भी होते हैं। आपने देख भी लिया, यहाँ पर प्रावैधिक कला के प्रश्नों को आप स्क्रीनशॉट के द्वारा देख सकते हैं। यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब इसके बाद खंड खा है। अब खंड खा में क्या है? खंड खा के प्राकृतिक दृश्य चित्रण अथवा आलेखन कला अथवा प्रावैधिक कला में से केवल एक का ही चित्रण करना है। चाहे आप प्राकृतिक दृश्य चित्रण करें या फिर आप आलेखन कला वाले जो है भाग को हल करें या आप प्रावैधिक कला वाले भाग को हल करें, तो जो आपकी इच्छा है आपको वही करना है, क्योंकि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं तीन भाग हैं, तीन में से एक करना है। तो प्राकृतिक दृश्य चित्रण से संबंधित प्रश्न किस तरह के आएंगे, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है एक आ के अंतर्गत 25 गुणे बीस सेंटीमीटर के आयत में पहाड़ी सूर्यास्त का दृश्य जिसमें झोपड़ी और वृक्ष हों को चित्रित कीजिए। चित्रण में जल रंगों या पेस्टल रंगों का प्रयोग कीजिए। चित्रांकन में निम्नलिखित बिंदुओं पर भी ध्यान देना है। सबसे पहला बिंदु है सही रेखांकन तथा परिप्रेक्ष्य। सही रेखांकन तथा परिप्रेक्ष्य, जिसके लिए 10 अंक निर्धारित हैं। संयोजन के लिए 5 अंक निर्धारित हैं। सुसंगत रंगों का चयन करेंगे आप तब आपको 10 अंक मिलेंगे। सामान्य प्रभाव के लिए 5 अंक निर्धारित हैं। यदि आप प्राकृतिक दृश्य चित्रण नहीं करना चाहते तो आप आलेखन कला के भाग को सॉल्व कर सकते हैं। और आलेखन कला के प्रश्न को आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, प्रश्न यहाँ पर दिया गया है 18 सेंटीमीटर व्यास के एक वृत्त में छत के लिए उपयुक्त एक सुंदर एवं मौलिक आलेखन की रचना कीजिए। वृत्त को सुंदर भागों में विभाजित कीजिए। आलेखन किसी भी भारतीय पुष्प, पत्तियों एवं कलियों पर आधारित होना चाहिए। आलेखन में तीन जल रंगों का प्रयोग करें। ट्रेसिंग करना मना है। आलेखन बनाते समय निम्न बिंदुओं पर भी विशेष ध्यान देना है। कौन कौन से बिंदु? जैसे कि इकाई की मौलिकता, जिसके लिए 10 अंक निर्धारित हैं, लयात्मक रेखांकन, जिसके लिए 5 अंक निर्धारित हैं, उत्तम रंग संगत का प्रयोग करना है, जिसके लिए 10 अंक निर्धारित हैं, और सामान्य प्रभाव एवं आकर्षण के लिए 5 अंक निर्धारित हैं। मेरे प्यारे बच्चों, अथवा आप प्रावैधिक कला के प्रश्नों को कर सकते हैं। तो किसी एक के प्रश्नों को करना है, चाहे आप प्राकृतिक दृश्य करें या आलेखन वाले भाग को करें या प्रावैधिक वाले भाग को करें। तो प्रावैधिक वाले भाग के प्रश्नों का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसके बाद खंड गा, यहाँ पर आप देखेंगे खंड गा में क्या करना है आपको, स्मृति चित्रण से संबंधित होगा खंड गा। अब इसमें इस प्रश्न के दो भाग हैं, का तथा खा, और दोनों ही भागों के चित्र बनाना क्या है, अनिवार्य है। तो मैं तो कहता हूं आप आलेखन कला के प्रश्नों को सॉल्व करें ओएमआर में भी, और आलेखन कला के प्रश्न को सॉल्व करें इसमें भी, यानी आलेखन भाग वाले को करें, और फिर इसके बाद यहाँ पर स्मृति चित्रण भी आप करें। मेरे प्यारे बच्चों, ये तो जरूरी ही है। यहाँ पर आप देखेंगे निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्रण पेंसिल के माध्यम से बनाइए। चित्र की माप कितनी होनी चाहिए, 15 सेंटीमीटर से कम ना हो। जैसे कि आपको बनाना क्या क्या है, तरबूज, गिलास, सुराही, केतली में से कोई एक चित्र आपको बनाना है। और मेरे प्यारे बच्चों, ये तर, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। इन चित्रों का प्रयास कर लेना, बनाने का अभ्यास कर लेना, क्योंकि इसी तरह का प्रश्न आएगा। फिर चित्र में निम्न बिंदुओं पर भी ध्यान देना है, जैसे रेखा सौष्ठव पर, जिसके लिए 4 अंक निर्धारित हैं, आकृति की अनुरूपता के लिए 6 अंक निर्धारित हैं। खा के अंतर्गत प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्रण पेंसिल के माध्यम से बनाइए। चित्र की माप 15 सेंटीमीटर से कम ना हो। बैट बॉल, आम, दो पत्तियों सहित, टमाटर या मटका, कोई एक चित्र बनाना है यहाँ से आपको, और चित्र में निम्न बिंदुओं पर भी विशेष ध्यान देना है। जैसे कि मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा, आप यहाँ पर ध्यान देंगे रेखा सौष्ठव पर, आकृति की अनुरूपता पर। तो यहाँ पर आप सभी लोगों ने देखा चित्रकला विषय का पेपर कैसा आएगा 2025 की बोर्ड परीक्षा में। आप इस मॉडल पेपर को जरूर तैयार कर लो, यहाँ से प्रश्न 100% आएंगे और 2025 की बोर्ड परीक्षा के लिए आप धुआंधार तैयारी करें चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद। तो मेरे प्यारे बच्चों, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। जय हिंद।